नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे घड़ी और कोण का सेकंड पार्ट। इसमें हम लोग किस तरह के प्रश्नों को देखेंगे? इस तरह के प्रश्न रहेंगे कि तीन बजकर कितने मिनट में घड़ी की दोनों सुइयां समकोण बनाएंगी या फिर विपरीत होंगी या एक दूसरे से मिलेंगी। इस तरह के प्रश्न रहेंगे। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा। वीडियो के आखिर में आपसे हम एक प्रश्न भी पूछेंगे और जो पिछले वीडियो में दो प्रश्न पूछे थे उसको हम हल करवाएंगे। ठीक, तो बड़े गौर से ध्यान से समझिएगा, पूरी बात आप समझ जाएंगे, कोई भी संशय नहीं रहेगा आपके मन में। तो आज के सेकेंड टाइप को हम डायरेक्ट प्रश्न से शुरू करते हैं, क्योंकि प्रश्न से जब हल करवाएंगे तो बातें ज़्यादा समझ में आएंगी। चार बजकर कितने मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच पचहत्तर डिग्री का कोण बनेगा। सबसे पहले आपको प्रश्न की भाषा समझनी चाहिए। अगर आप ये समझ गए कि प्रश्न कहना क्या चाह रहा है तब आप सवाल कर लेंगे। अगर आप प्रश्न को समझ ही नहीं पाए हैं तब आप ट्रिक याद करेंगे और ट्रिक बाद में भूल जाएंगे। तो प्रश्न को समझिए, एक प्रश्न को आपको समझाते हैं, फिर आपको मैं डायरेक्ट ट्रिक से बताऊंगा। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे बारह होता है, यहाँ पे छः, यहाँ पे नौ, यहाँ पे तीन। अब एक दो चार पाँच कुछ इस तरह का है। चार तो बजा है, ये बात क्लियर है, यानी कि चार पर या चार के आगे घंटे वाली सुई है, कंफर्म है। लेकिन कितने मिनट पर पहुंची है वो, यानी कि वो कहाँ पहुंची है मिनट वाली, कि इन दोनों के बीच में पचहत्तर डिग्री का कोण बने। यानी कि ये दोनों सुई में छोटी वाली सुई कंफर्म है कि चार से थोड़ा आगे होगी, क्योंकि चार बजकर कुछ मिनट हुआ है। अब कितना मिनट हुआ है, तो ये बारह के आगे कहाँ गई है, ये आपको पता करना है। तो देखिए हम इस सवाल को कैसे लगाएंगे। आप सूत्र पढ़े ही हैं पहले टाइप में, हम आपको सूत्र में क्या पढ़ाए थे कि जब कोण निकालने के लिए कहा जाए तो कोण बराबर होता है तीस एच माइनस ग्यारह एम बटा दो। यही फार्मूला आपको बताए थे कोण निकालने के लिए। यानी कि अगर ये कह दे कि चार बजकर पंद्रह मिनट पे दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, तो यही फार्मूला आप लगा के लगा देंगे। लेकिन यहाँ पे डिग्री दिया है, मिनट पूछ रहा है, तब भी आप यही फार्मूला लिखेंगे, तीस एच माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर, यहाँ क्या आएगा, यहाँ कोण आएगा, क्योंकि बराबर के पहले कोण है तो बराबर के बाद में भी आप कोण ही लिखेंगे। यानी इस सूत्र से कोण निकलेगा, तो कोण है कितना, पचहत्तर डिग्री का, तो यहाँ पे आपको पचहत्तर लिख देना है।
समझ में आ रही है बात? यानी ये रैखिक समीकरण बन गया है। यानी आपको यहाँ पे m के स्थान पे कौन सा अंक आएगा ये पता करना है। तो इस सवाल को रैखिक समीकरण से आप लगा दीजिए, m का मान ही आपका उत्तर हो गया। तो कैसे लगाएंगे देखिए, अब यहाँ पर 30 h है और h का मान हमें पता है 4 है, क्योंकि 4 घंटा हुआ है यानी कि 4 बजा है। इसके बाद हमें m की जानकारी नहीं है तो m को ज्यों का त्यों ही लिखेंगे और आगे 75 को भी ज्यों का त्यों लिखेंगे। अब क्या करेंगे, 30 का 4 में गुणा हो जाएगा, 30 चौक 120 माइनस फिर ग्यारह यम बटे दो बराबर सेवेंटी फाइव। रैखिक समीकरण ऐसे ही लगता है। अब रैखिक समीकरण में देखा यह जाता है कि कौन कौन सजातीय है, यानी कि लाइक कौन कौन है और अनलाइक कौन है। तो 120 और 75 ये दोनों सजातीय हैं, तो इसे आप उधर ले जाएंगे 75 के सामने बगल में। तो ग्यारह एम बटे दो पड़ा रहने दीजिए और 75 के बगल में 120 लिख दीजिए। अब 120 के पहले इधर प्लस है, प्लस लिखा नहीं जाता, प्लस छिपा रहता है, तो अब यहाँ पे माइनस हो जाएगा और माइनस लिखना जरूरी होता है। तो 75 में से 120 घट जाएगा या 120 में से 75 घट जाएगा तो कितना आएगा, 45, माइनस पैंतालीस, दस में पाँच गया पाँच, ग्यारह में सात गया चार, चिन्ह बड़ी वाली का। अब क्या होगा, अब ये इस तरह हो गया माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर माइनस पैंतालीस। तो अब आप क्या करेंगे, माइनस ग्यारह एम बराबर ये दो चला जाएगा सामने और फिर 45 का गुणा हो जाएगा। चाहे आप 45 को पहले ही लिख करके दो बाद में लिख दीजिए, तो 45 दूना कितना हो गया, 90, यानी आपका हो गया माइनस ग्यारह एम बराबर नब्बे। तो यम बराबर क्या होगा, तो यम के साथ जो रहता है वो आगे जो लिखा रहता है उसके नीचे आ जाता है, यानी माइनस नब्बे बटे माइनस ग्यारह। अगर आपको और विस्तार से रैखिक समीकरण सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से उसको देखिए। अभी हम ये अपेक्षा रखते हैं आपसे कि आपको रैखिक समीकरण आता होगा। तो यम बराबर माइनस नब्बे बटे ग्यारह, अब नब्बे में ग्यारह का भाग करिए तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, शेष बचेगा दो और नीचे आ जाएगा ग्यारह, और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। यानी जब अंश और हर दोनों माइनस होता है तो उस भिन्न को प्लस माना जाता है, यानी धनात्मक भिन्न माना जाता है, क्योंकि वो दोनों कट जाता है। तो यम का मान आ गया आठ बटे ग्यारह, यानी कि सॉरी आठ सही दो बटे ग्यारह, यानी मिनट आ गया आठ सही दो बटे ग्यारह। तो अब आपका उत्तर क्या होगा, प्रश्न है कि चार बजकर कितने मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच पचहत्तर डिग्री का कोण बनेगा? तो जो आपको विकल्प मिलेंगे चारों, उन चारों विकल्पों में एक विकल्प रहेगा ऐसे, चार बजकर आठ सही दो बटे ग्यारह मिनट। तो जिस विकल्प में चार बजकर आठ सही दो बटे ग्यारह मिनट मिल जाएगा, वही विकल्प आपका सही हो जाएगा। एक बात ध्यान रखिएगा, ये हमेशा अगर नहीं कटता है ना तो भिन्न में ही लिखा जाता है, दशमलव में नहीं लिखा जाएगा। निन्यानवे परसेंट केस में दस, भिन्न में ही रहेगा। फिलहाल अगर दशमलव में भी अगर मिनट लिखा है तो आप नब्बे बटे ग्यारह है तो आप भाग करके दशमलव में लिख लीजिए, आठ दशमलव कुछ आएगा। तो कहने का मतलब कि चार बजकर आठ मिनट से थोड़ा सा कुछ सेकंड ज़्यादा हुआ है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसी तरह की एक सवाल और लगाते हैं। दूसरा प्रश्न है, दस बजकर कितने मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच नब्बे डिग्री का कोण बनेगा? देखिए इसी प्रश्न को एक दूसरे तरह से भी लिखा मिलेगा आपको, कहीं ऐसे लिखा रहेगा, दस बजकर कितने मिनट पर घड़ी की सुइयां समकोण पर होंगी, या दस बजकर कितने मिनट पर दोनों घड़ी की सुइयां समकोण बनाएंगी आपस में, ऐसे, क्योंकि नब्बे डिग्री का मतलब समकोण ही होता है, तो चाहे समकोण कह दे चाहे नाम ले ले नब्बे डिग्री, दोनों एक ही बात है। तो अब बार बार घड़ी क्यों बनाए आप समझ ही गए हैं, सीधा हल करते हैं। तीस गुणित एच का मान क्या है दस माइनस, अब ग्यारह एम तो आप पढ़ा ही रहने देंगे, ग्यारह एम बटे दो, क्योंकि एम का ही मान निकालना होता है। अब कोण के आगे क्या लिख दोगे नब्बे, जितना डिग्री कोण बस कोण के आगे कोण लिखना है। आप जानते हैं ये दोनों उधर चला जाता है तो तीन सौ हो जाएगा इधर, माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर नब्बे, तो माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर नब्बे माइनस तीन सौ, क्योंकि ये तीन सौ इधर प्लस में है। आप क्या करेंगे, तीन सौ में नब्बे को घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा दो सौ दस आएगा। ठीक, तीन सौ में नब्बे घट गया, कितना आया दो सौ दस। चिन्ह किसका लगेगा तो माइनस का चिन्ह लग जाएगा। अब माइनस ग्यारह एम बराबर माइनस दो सौ दस गुणित दो, तो दो सौ दस का दो बार कर दीजिए तो कितना हो जाएगा इक्कीस दूना बयालीस, चार सौ बीस। अब यम का मान निकालना है तो माइनस चार सौ बीस बटे माइनस ग्यारह, ग्यारह का ही गुणा होगा, मतलब भाग होगा लास्ट में, क्योंकि यम के साथ ग्यारह है। तो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस, शेष कितना बचा, बयालीस में तैंतीस घट गया तो नौ, यानी कि ये नब्बे हो गया आगे। तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, शेष बचा दो बटे ग्यारह और माइनस कैंसिल हो गया, यानी अड़तीस बार गया। तो आपका उत्तर क्या हो गया, आपका उत्तर हो गया दस बजकर अड़तीस सही दो बटा ग्यारह मिनट। जिस विकल्प में ये लिखा रहेगा अड़तीस सही दो बटा ग्यारह, वही आपका उत्तर सही हो जाएगा। अगर आप ये समझना चाहते हैं कि ये किस प्रकार का लोकेशन होगा इस इसमें घड़ी में, तो देखिए ऐसे रहेगा कुछ। अड़तीस मिनट का मतलब क्या होता है कि छः सात आठ, यानी कि सात पे रहता है तो पैंतीस मिनट होता है, तो सात के आगे है मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई जो है वो ग्यारह और दस के बीच में है। तो ये लोकेशन पे यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। चलिए तीसरे सवाल देखते हैं। चार और पाँच बजे के बीच कितने बजे घड़ी की सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगी? तो ये सवाल आपको एकदम नई लग रही होगी, लेकिन ये नई है नहीं, दरअसल ये एकदम पुरानी ही सवाल है। इसकी भाषा यानी इसका सेंटेंस अलग प्रकार का है। इसी सवाल को ऐसे भी लिखा जा सकता है, गौर से सुनिएगा। चार बजकर कितने मिनट पर दोनों सुइयों के बीच जीरो डिग्री का कोण बनेगा? तो यहां पे जो लिखा गया है चार और पांच बजे के बीच, इसको क्या लिखा जाएगा, चार बजकर कितने मिनट पर, क्योंकि चार और पांच के बीच का मतलब होता है कि चार से ज्यादा है और पांच से कम है, इसका मतलब चार बज चुका है। और यहां पर जो एक दूसरे के ऊपर है, इसका मतलब हुआ जीरो डिग्री का कोण। एक दूसरे के ऊपर का मतलब होता है कि दोनों एकदम सटी हुई हैं। जैसे करेक्ट जब बारह बजता है तो मिनट वाली भी सुई बारह पर होगी, घंटे वाली भी सुई बारह पे होगी, है ना। तो इसका मतलब दोनों सुइयों के बीच कोई कोण नहीं है। कोण तो तब बनेगा जब दोनों सुइयां अगल बगल होंगी थोड़ा सा, तो एकदम सटी हैं तो इसका मतलब जीरो डिग्री का कोण बना है। तो इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए थोड़ा सा चित्र के माध्यम से आप समझ लीजिए तो बात एकदम स्पष्ट रहेगी दिमाग में। जैसे यहाँ बारह है, यहाँ छः है, नौ तीन एक दो चार पाँच, चार और पाँच बजे के बीच एक दूसरे के ऊपर हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए कुछ इस प्रकार का लोकेशन है, ये वाली है मिनट वाली सुई और ये वाली है मान लीजिए घंटे वाली सुई।
तो चार से ज़्यादा है, पाँच से कम है, तो चार बज चुका है और कुछ मिनट भी हुआ है, पंद्रह मिनट, बीस मिनट या पच्चीस मिनट इसके आसपास। तो चलिए इसको हम लगाते हैं। तीस गुणित एच, एच के स्थान पे पहला वाला अंक लिखेंगे चार। इस पांच से कोई मतलब नहीं है, ध्यान रखिएगा। जैसे अगर लिखा हो दो और तीन बजे के बीच, तो यहाँ फिर लास्ट वाला जो अंक तीन है उससे कोई मतलब नहीं है, मतलब पहले वाले अंक से है। तो तीस गुणित चार माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर जीरो, क्योंकि ये कोण ज्ञात करने का सूत्र है और कोण कितना है जीरो डिग्री। तो जब भी एक दूसरे से मिल जाएंगे जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा। तीस चौक एक सौ बीस, ग्यारह एम बटे दो बराबर जीरो, ये चला जाता है उधर, आप जानते ही हैं, माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर माइनस एक सौ बीस। अब ये जीरो क्यों नहीं लिखे, क्योंकि जीरो को आप इसमें जोड़ो या घटाओ जीरो का कोई मतलब ही नहीं है, इसलिए जीरो को हटा दिए। ठीक, तो अब देखो माइनस ग्यारह एम बराबर एक सौ बीस का दो में हो जाएगा गुणा, तो बारह दूना चौबीस माइनस दो सौ चालीस हो गया। तो यम का मान क्या हो गया, माइनस दो सौ चालीस बटे माइनस ग्यारह, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ग्यारह दूना बाईस, शेष बचा दो, यानी कि ये हो गया बीस। तो ग्यारह एकम ग्यारह नौ बीस, यानी शेष बच रहा है नौ, नौ चला गया अंश के रूप में, नीचे आ गया ग्यारह। अच्छा, इसको समझते हैं कि नहीं, ये कैसे हम कर देते हैं। जैसे दो सौ चालीस बटा ग्यारह है तो दो सौ चालीस में हम ग्यारह का भाग कर रहे हैं, तो देखो ग्यारह एकम ग्यारह, सॉरी ग्यारह दूना बाईस, दो बार गया, शेष कितना आया दो, बगल वाला उतारा जीरो। अब ग्यारह का पहाड़ा पड़े बीस से ज्यादा ना हो, एक बार जाएगा, ग्यारह एक कम ग्यारह, शेष कितना बचा नौ। तो जो शेष बचता है उसको ऊपर लिखते हैं, जिससे भाग दिया गया है यानी जो नीचे है वो हमेशा नीचे ही रहेगा, तो नीचे वाला नीचे रहेगा, जो शेष आया है वो ऊपर हो जाएगा, और जो यहाँ उत्तर के रूप में आया है वो यहाँ उत्तर के रूप में रहेगा। तो इसलिए हमने कहा बता देते हैं आपको। तो कुल मिला के अब क्या हो गया, 21 मिनट से थोड़ा सा ज्यादा, यानी लगभग ऐसा ही चित्र बनेगा। तो आपका उत्तर क्या होगा, उत्तर आपका हो जाएगा चार बजकर इक्कीस सही नौ बटा ग्यारह मिनट, ये आपका आंसर है। चलिए एक सवाल और देखते हैं। एक और दो के बीच कितने बजे घड़ी की सुइयां एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब देखो, एक दूसरे के विपरीत होने का मतलब क्या है कि एक मान लीजिए बारह पर हो तो एक छह पर हो, एक नौ पर हो तो दूसरी वाली उधर तीन पर हो।
ये विपरीत होने का मतलब होता है, यानी एकदम उल्टी दिशा में, और विपरीत का मतलब होता है 180 डिग्री का कोण। जैसे जब मिलेंगी एक दूसरे के ऊपर चढ़ी रहेंगी तब जीरो डिग्री बनेगा कोण, और एक दूसरे के विपरीत हो जाएंगी ऐसे, ये मिनट वाली हो गई, ये घंटे वाली हो गई, तो एक दूसरे के विपरीत हैं तो 180 डिग्री का कोण बना है। तो इस सवाल को लगाते समय हम कोण के स्थान पे क्या लिखेंगे, 180 डिग्री। तो 30 गुणित एच, एच का मान क्या है 1। बताया कि लास्ट वाला जो लिखा है उससे कोई लेना देना आपका नहीं रहता। तो 30 गुणित एच माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर एक सौ अस्सी। ये जो सवाल है ना वो थोड़ी सी टेक्निकल है, पहले सवालों की अपेक्षा ये थोड़ी सी अलग सवाल है। अगर आप इस सवाल को समझ गए तब मान लीजिए कि आप रीजनिंग में ये घड़ी का कोण वाली सवाल पूरा सीख गए। यहीं पे मिस्टेक बच्चे करते हैं, समझिए क्या करते हैं हम, तीस एक कम तीस, ठीक है, यहां तक तो वैसे ही चल रहा है। ग्यारह एम बटे दो, यहां भी कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ अस्सी, यहां भी कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ है अब आपको आगे देखने को मिलेगा, यही आप अंतर को समझिएगा। एक सौ अस्सी माइनस तीस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तीस धनात्मक संख्या है, उधर तीस ऋणात्मक हो गई। अब आप अगर इसको एक सौ अस्सी में तीस को घटा देते हैं तो आएगा एक सौ पचास। और हमने क्या बताया था कि हम घटाते ही हैं, और हमने यहाँ भी घटाया है, एक सौ अस्सी में तीस घटाया एक सौ पचास। लेकिन एक दिक्कत है, दिक्कत ये हो गई कि इधर वाली संख्या ऋणात्मक है, ऋण लगा है, लेकिन अब इसको घटाने के बाद इधर वाली संख्या में ऋण नहीं लगा, यानी कि अलग हो गया, धन हो गया, इधर ऋण हो गया, इधर धन हो गया। तो अब जब आप इसको हल करोगे तो इसका उत्तर ऋणात्मक आ जाएगा, और मिनट कभी ऋणात्मक नहीं होता। जैसे थोड़ा सा आप समझ लीजिए रुक करके यहीं पर, जैसे मान लीजिए अगर इधर लिखा है माइनस चार एम बराबर माइनस बीस, माइनस चार एम बराबर माइनस बीस, तो अब आप एम बराबर माइनस बीस बटे माइनस चार कर देंगे और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, चार पंचे बीस, एम का मान आ गया पाँच। ऐसा करेंगे। लेकिन अगर ऐसा लिख दिया जाए चार एम बराबर बीस, यानी माइनस चार यम बराबर प्लस बीस। तब यम का मान क्या आएगा, बीस बटे माइनस चार, और फिर आप भाग करेंगे तो पाँच तो आएगा ही, लेकिन चिन्ह माइनस का हो जाएगा, यानी यम का मान हो गया माइनस पाँच। मतलब अगर अंश में माइनस लगा हो और हर में प्लस लगा हो तो उत्तर माइनस में आएगा, या फिर माइनस हर में लगा हो और प्लस अंश में लगा हो तब भी उत्तर माइनस में आता है। प्लस में उत्तर तब आता है जब दोनों में माइनस लगा हो या दोनों में प्लस लगा हो। तो यहां पर जो उत्तर आएगा, अब चूंकि इधर माइनस लगा है और इधर प्लस हो गया तो यम का मान माइनस में आ जाएगा, और माइनस में नहीं आना चाहिए, प्लस में आना चाहिए, है ना। तो इसलिए आप क्या करेंगे, आप इसको घटाइएगा मत, इसको जोड़ दीजिएगा। यानी एक बात पकड़िए, जब आप यहाँ पर यहाँ पर कोण वाला जो 180 या 170 या जो भी कोण वाला हो, जब आप उसको यहाँ उतारेंगे और उसके बगल में इधर से जो अंक गया है उसको लिखेंगे, तो ये वाला अंक हमेशा बड़ा जब रहेगा इससे, तब आप इसमें से इसको घटाइएगा। जैसे यहाँ 300 हो तो 180 घटा दो, 190 हो तब भी घटा दो, 200 हो तब भी घटा दो। लेकिन अगर ये कम पड़ गया तो मत घटाना, इन दोनों को जोड़ देना, इन दोनों को क्या कर देना, जोड़ देना, और दोनों तरफ आप कर देना प्लस अपने से, क्योंकि बताए ना ये ट्रिक है, ये तो जुगाड़ है, इसमें आपका प्रश्न नहीं कटेगा कि आप कैसे लगाए हो, इसमें आपका बस प्रश्न में सही होना चाहिए, लास्ट में हो गया। तो अब क्या हो जाएगा, ग्यारह यम बराबर दो सौ दस गुणित दो, तो दो सौ दस में दो का गुणा करेंगे हो जाएगा चार सौ बीस। तो यम का मान क्या हो जाएगा, चार सौ बीस बटे ग्यारह, भाग कर दीजिए, कितनी बार में जाएगा, चार सॉरी ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, दो शेष ग्यारह, यानी आंसर आ गया आपका एक बजकर अड़तीस सही दो बटा ग्यारह मिनट। सवाल लग गई। एक सवाल और लगा लीजिए, हो सकता है इस सवाल को आप कम समझ पाए हो, एक और लगा लेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। दो और तीन बजे के बीच कितने बजे घड़ी की सुइयों के बीच सौ डिग्री का कोण बनेगा? सवाल लगाइए, तीस गुणित एच, एच का मान क्या है दो, माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर सौ डिग्री, यानी कि सौ। हल करिए, तीस दूना साठ माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर सौ, माइनस ग्यारह एम बटे दो बराबर सौ माइनस साठ।
फिर से इससे ये कम आ गया, आना कितना चाहिए, इससे ये ज़्यादा आना चाहिए, यानी यहाँ जो है हमेशा इससे ज़्यादा रहना चाहिए, तभी ये जब जाएगा तो इससे इसको आप घटाते थे और फिर वही नियम चलता रहता था जो आप पहले सवाल, दूसरे सवाल, तीसरे सवाल में लगाए। लेकिन जब ये ज़्यादा हो जाए और ये कम पड़ जाए तो आप घटाना मत, बल्कि इन दोनों को आप प्लस कर देना और इन दोनों को जोड़ देना, तो कितना हो गया 160। बस यही आपको करना है। तो ग्यारह यम बराबर एक सौ साठ गुणित दो, सोलह दूना बत्तीस, तीन सौ बीस हो गया। यम बराबर तीन सौ बीस बटे ग्यारह, तो ग्यारह दूना बाईस, सौ, ग्यारह नवा निन्यानवे, शेष एक बटे ग्यारह। तो आंसर क्या आ गया, दो बजकर उनतीस सही एक बटा ग्यारह मिनट। अपनी संतुष्टि के लिए अगर आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर लीजिए। देखिए दो और तीन के बीच, तो यहाँ बारह है, यहाँ छः है, यहाँ तीन है और यहाँ दो है, यहाँ सात आठ नौ, दो और तीन के बीच तो हमारा जो उत्तर आया है दो बजकर उनतीस मिनट। उनतीस का मतलब ये हुआ कि जो मिनट वाली सुई है वो करेक्ट छः से थोड़ा सा पहले है, क्योंकि तीस मिनट नहीं हुआ है, और जो घंटे वाली सुई है वो दो और तीन के बीच में होगी ऐसे। तो इन दोनों के बीच में सौ डिग्री का कोण बनना चाहिए। चेक करिए सौ डिग्री का है क्या, आधा इधर जोड़ दीजिए क्योंकि आधी दूरी पे तय की है, तो आधे का मतलब पंद्रह डिग्री यहाँ हो गया, तीस यहाँ, तीस यहाँ, तीस यहाँ, तो तीस तीस साठ, तीस नब्बे और पंद्रह, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच हो रहा है। लेकिन ये करेक्ट छः पर नहीं है, थोड़ा सा पहले है, तो इधर भी कुछ घट गया। ये भी करेक्ट बीच में नहीं है, थोड़ा सा और पहले होगी तो इधर थोड़ा जुड़ जाएगा। तो चूंकि ये करेक्ट छः पर नहीं है इसलिए एक सौ पाँच नहीं होगा। तो जो सौ आपके सूत्र के हिसाब से आया है वो हंड्रेड परसेंट सही ही आया होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये तो हम मोटा मोटा चेक करने के लिए किए। अब मान लो, मान लीजिए कि अगर हम यहीं पे जोड़ते इसको तीस तीस साठ तीस नब्बे और इधर पंद्रह एक सौ पाँच मोटा मोटा आया। अब यहीं पे जोड़ने पे ये आ गया होता डेढ़ सौ, तब इसका मतलब हमारे सवाल गलत है, क्योंकि सौ मिनट सौ डिग्री आना चाहिए तो डेढ़ सौ आ रहा है या दो सौ आ रहा है, तब गलत। लेकिन अगर जोड़ने पर पंचानवे अट्ठानवे एक सौ पाँच इसके आसपास आ रहा है तो इसका मतलब एकदम सही है, क्योंकि वो फार्मूले से है। हम जोड़ तो रहे हैं, एकदम मन से जोड़ रहे हैं ना अपने, ठीक है। मुझे लगता है कि अब अगर मिनट ज्ञात करने के लिए आएगा तो कैसा भी सवाल हो आप कर लेंगे। तो अब जो पहले हमने आपको दो सवालें दी थी उसको लगाते हैं, फिर आज का प्रश्न आपसे पूछते हैं। आज का प्रश्न आप लगाइए और अपना कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिए।
दो प्रश्न हमने पूछा था। पहला प्रश्न है, कुंदन की घड़ी में अभी साढ़े बारह बजा है, दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा? तो पहली सवाल कैसे लगेगी, देखो ग्यारह सॉरी तीस एच माइनस ग्यारह एम बटा दो, तो तीस गुणित कितना है साढ़े बारह, यानी कि यहाँ पे बारह होगा, यहाँ पे ग्यारह बजकर तीस मिनट बटे दो, दो से तीस कट जाएगा पंद्रह बार में, बारह तिहाई छत्तीस, तीन सौ साठ, पंद्रह में ग्यारह का गुणा करेंगे एक सौ पैंसठ, तीन सौ साठ में एक सौ पैंसठ घटा दीजिए घटा दीजिए, दस में पाँच गया पाँच, पंद्रह में छः गया नौ, एक सौ पंचानवे डिग्री। ये उत्तर है, लेकिन आपके विकल्प में ये उत्तर नहीं है, आपके विकल्प में एक सौ पंचानवे है ही नहीं। तो मैंने बताया था कि जब विकल्प में ना मिले तब आप क्या काम करिएगा, आप हमेशा 360 में से उसको घटा दीजिएगा। तो जब घटा देंगे तो आ जाएगा एक सौ पैंसठ और आपके विकल्प में एक सौ पैंसठ है, तो उत्तर क्या हो जाएगा एक सौ पैंसठ। ठीक, चलिए दूसरे सवाल लगाते हैं। जब घड़ी साढ़े नौ बजाती है तो उस समय दोनों सुइयों के बीच कितना डिग्री का कोण बनेगा? तीस गुणित नौ माइनस ग्यारह गुणित तीस बटा दो, दो से पंद्रह तीस कट गया, नौ त्रिक सत्ताईस, दो सौ सत्तर माइनस एक सौ पैंसठ, घटा दीजिए, दस में पाँच गया पाँच, छः में छः गया जीरो, फिर दो में एक गया एक, एक सौ पाँच डिग्री। तो देखिए आपके विकल्प में एक सौ पाँच डिग्री है, बिल्कुल है। तो अब आपको तीन सौ साठ में एक सौ पाँच को घटाना ही नहीं है क्योंकि एक सौ पाँच ही मिल गया। ठीक, तो ये जितने लोगों का सही हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई हो, और आज भी सही करिएगा। आपके सामने स्क्रीन पर ये प्रश्न है, इसको बड़े गौर से पढ़िए और कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिए। मिलते हैं कल फिर साढ़े सात बजे। ध्यान रखिएगा, संडे को कभी-कभी जब समय मिलता है तो हम वीडियो शूट कर देते हैं, अन्यथा आप संडे को यानी रविवार को उम्मीद मत रखिएगा कि वीडियो मिलेगा। मिल गया अच्छी बात है, क्योंकि छः दिन इतना व्यस्तता रहती है कि एक ही दिन मौका मिलता है कहीं घूमने का या आराम करने का, तो फिर उस मौके को नहीं गंवाते हैं। तो संडे को आप उम्मीद मत रखिएगा, अगर आ गया तो अच्छी बात है।